Hello friends, welcome to information for visually impaired YouTube channel. हमारे इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी को मिलती हैं फुल्ली एक्सेसिबल टॉक बैक के साथ टेक्नोलॉजी, जॉब अलर्ट से संबंधित नई नई अपडेट्स। इन नई अपडेट्स को पाने के लिए चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और पास में बने बेल आइकन को प्रेस करके कीजिए ऑल पे सेट, ताकि आपको मिल सके हमारी वीडियो की सबसे पहले अपडेट। तो continue watching information for visually impaired YouTube channel.
नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपने अपने घरों में स्वस्थ होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे चैनल के द्वारा एक सीरीज़ को चलाया जा रहा है जिसका नाम है क्यू एन ए, यानी क्वेश्चन एंड आंसर। तो आप लोगों का दोस्तों पिछली वीडियो में इतना अच्छा सपोर्ट मिला कि मुझे ये वीडियो बनाना ही पड़ा। अगर इसी तरह आप सभी का सपोर्ट मुझे मिलता रहा तो मैं आगे आने वाले टाइम में एक अच्छा टीम क्रिएट करके बहुत ही प्रोफेशनल वीडियो बनाऊंगा, क्वेश्चन एंड आंसर्स को लेके कुछ एक्सपर्ट्स को भी लाऊंगा, ठीक है। तो आप सभी से निवेदन है दोस्तों, जिस, जो पिछली वीडियो में आपने प्यार दिखाया था वही प्यार आपको इस वीडियो में भी दिखाना है और इस वीडियो को भी बहुत लोगों तक शेयर करना है ताकि सभी उसको देख सकें। अब दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि जो पिछली वीडियो की जो मैंने संडे को अपलोड की थी क्वेश्चन एंड आंसर्स की पार्ट वन, उसमें कुछ कमेंट आए हैं, उसमें कुछ क्वेरीज आई हैं आप लोगों की, उसका रिप्लाई मैं आज की इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप वीडियो को लास्ट तक देखेंगे और अपनी अपनी क्वेरीज को सॉल्व करेंगे, ठीक है। मतलब कि मैं आप उसका आंसर दूंगा आपको और आपका आंसर उसको मिलेगा और आप उसको अप्लाई भी करेंगे और आपका काम भी हो जाएगा। ऐसे मैं आप सभी से उम्मीद भी यहाँ पे करूँगा। उसके अलावा दोस्तों मैं आपको बता दूं कि एक, एक दो बातें मैंने ऐसी पूछी हैं आपसे वीडियो में, वीडियो के लास्ट में पूछी है, मतलब वो बातें बहुत ज़रूरी है दोस्तों। आप वीडियो को अगर बिल्कुल भी स्किप नहीं करेंगे और वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तो आपको वो बातें अच्छी लगेंगी। और कुछ सजेशन मैंने आपसे मांगी है, मतलब सजेशन है वो, ठीक है। तो चलिए अभी बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम यहाँ पे क्वेरीज को ले लेते हैं और आपकी क्वेरीज का रिप्लाई कर देते हैं, ठीक है। उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप हमारे चैनल में, क्योंकि जो पहले से मेरे सब्सक्राइबर हैं वो अच्छे से जानते हैं कि हमारे चैनल में कौन-कौन सा कंटेंट डाला जाता है, कौन-कौन सी सीरीज़ चल रही है। बट जो चैनल पे पहली बार आए हैं, आप सभी से निवेदन करूंगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पास में दिए गए नोटिफिकेशन जो बेल होता है उसको डबल टैप करके ऑल पे सेट कर दीजिएगा, ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं उसका लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। अब मैं आपको बता दूं, हमारे चैनल के द्वारा बहुत कुछ जो विजुअली इम्पेयर्ड यानी दृष्टिबाधित लोगों के लिए बताया जाता है। मान लीजिए कोई सरकारी भर्ती निकली है, उसमें दृष्टिबाधित दिव्यांगजनों के लिए कितनी सीटें आरक्षित की गई हैं, कौन-कौन से राज्य में, उनका जो रिज़ल्ट आता है उसकी कट ऑफ क्या रहती है, एडमिट कार्ड कब आता है, आंसर की, उसके अलावा दोस्तों राइटर गाइडलाइन कौन सी लागू होती है एग्जाम में, तमाम जानकारी हमारे चैनल के द्वारा दी जाती है। और बहुत सारी वीडियोस मैंने अपलोड भी कर रखी हैं, आप जाके देख सकते हैं चैनल की प्लेलिस्ट में जॉब अलर्ट के नाम से प्लेलिस्ट है। उसके अलावा online U D I D card, railway concession card है ना, उसके अलावा आपका IRCTC application, तमाम वीडियोस मैंने बना रखी हैं जो कि आपके बहुत ज़्यादा काम आएंगी। और दोस्तों आप ज़्यादा से ज़्यादा अपनी क्वेरीज पूछिएगा, आपको मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगा आपको क्वेरी कैसे रखनी है और किस किस कैटेगरी की आप क्वेरी रख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले मैं यहाँ पे शुरुआत कर लेता हूँ। पांच क्वेरीज हमारे पास आई हैं पिछली वीडियो में, पांचों ही क्वेरीज का मैं रिप्लाई करने का प्रयास करूँगा और उम्मीद करूँगा कि आप मेरे रिप्लाई से ज़रूर ज़रूर संतुष्ट होंगे। उसके अलावा दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको जो मैंने बताया आप उससे संतुष्ट हैं या नहीं हैं, ताकि मुझे पता चल सके कि आप लोग मुझ पर बिलीव करते हैं या नहीं करते हैं। और दोस्तों मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो को आप शेयर कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। हालांकि पिछली वीडियो में काफ़ी अच्छा मुझे सपोर्ट मिला, इसलिए मैं ऐसा बोल रहा हूँ, ठीक है। और दोस्तों लाइक की बहुत ज़्यादा कमी है दोस्तों, पिछली वीडियो में मैं देख रहा हूँ सात सौ व्यूज़ आ चुके हैं, सेवन हंड्रेड व्यूज़ में केवल और केवल चालीस लाइक, ये तो दोस्तों नाइंसाफ़ी है। तो फटाफट यार पहले वीडियो को लाइक कर दो, बाद में अपनी क्वेरीज को देखना, क्योंकि वीडियो को लाइक करना दोस्तों बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप वीडियो को लाइक कर, नहीं करेंगे तो वीडियो को रिकमेंड में नहीं देगा यूट्यूब किसी को भी, है ना। तो फटाफट से यार नीचे लाइक का बटन दबा दो, पहले आपसे रिक्वेस्ट है, निवेदन है। उसके बाद अब हम आपकी क्वेरीज पे आते हैं। तो पहला सवाल देख लेते हैं हम। पहला सवाल यहाँ पे पूछने वाले हैं
Najibaraman Creation Studio Pound Tarun Juneja. Back.
नजवर रामन क्रिएटर इनका नाम है। अगर नाम गलत ले रहा हूँ तो माफ़ी चाहूँगा, क्योंकि कई बार जो ईमेल आईडी है उसके नाम से ही नेम शो होते हैं, तो मैं माफ़ी चाहूँगा आपसे भी। इनकी क्वेरी देखिए यहाँ पे हम पुटअप करते हैं अभी।
Najibaraman Creation Studio Pound Tarun Juneja.
जी बोर्ड में मेरे कौन सा सेटिंग है जिससे हम टाइपिंग इंग्लिश में करें और लिखा हो हिंदी में मेरा।
Back.
देखिए यहाँ पे ये पूछ रहे हैं कि जी बोर्ड में ऐसी कौन सी सेटिंग है जिससे कि वो टाइपिंग इंग्लिश में करें बट वो हिंदी में हो जाए। देखिए मैं आपको बता दूं ऐसा पॉसिबल नहीं है। आप जी बोर्ड में एक से ज़्यादा लैंग्वेजेस को ऐड कर सकते हैं। जब आप जी बोर्ड, जी बोर्ड को, जी बोर्ड की सेटिंग करेंगे, मैंने जी बोर्ड पे वीडियो भी बना रखा है कंप्लीट, आप उसको जाके देख लीजिएगा, ठीक है, गूगल सीरीज़ में मिल जाएगा आपको। तो उसमें मैंने बता रखा है कि अगर आपको हिंदी टाइपिंग करनी है तो आप हिंदी वाला कीबोर्ड कैसे लगा सकते हैं, अगर आपको इंग्लिश टाइपिंग करनी है तो आप इंग्लिश वाला कैसे लगा सकते हैं। बट ऐसा नहीं हो सकता है कि आप इंग्लिश में लिखें और वो हिंदी में टाइप कर दे। हाँ, ऐसा ज़रूर हो सकता है कि आप ट्रांसलेट ज़रूर कर सकते हैं, ठीक है। हाँ बिल्कुल ठीक बात है। जब आप जी बोर्ड में टाइप करेंगे, ऊपर ट्रांसलेट का ऑप्शन आपको मिलेगा, पहले टाइप करके उसको कॉपी कर लें, उसके बाद पेस्ट करें, तो ट्रांसलेट जो ट्रांसलेशन का इसका फीचर है उसको यूज़ करके आप ये कर सकते हैं। वो तो आप किसी भी ऐप से कर सकते हैं, चाहे गूगल ट्रांसलेट हो चाहे कुछ भी हो, है ना। तो ये आपकी क्वेरीज का मैंने यहाँ पे रिप्लाई दे दिया, उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ गया होगा। अब दूसरा सवाल हमें पूछने वाले हैं यहाँ पे
Tom Funny Short 1 Diego Pound hello Tarun Juneja Sarma. Back.
यहाँ पे एक पवन जी हमें सवाल पूछते हैं कि एक दृष्टिबाधित यानी एक ब्लाइंड व्यक्ति एटीएम को कैसे यूज़ कर सकता है, मतलब कि ATM machine पे जाके वो वहाँ पे पैसे कैसे निकाल सकता है या उसको यूज़ कैसे कर सकता है। देखिए यहाँ पे दो तीन बातें हैं, मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि जब आप ATM machine पे जाते हैं, मानता हूँ कि हर जगह टॉकिंग वाली तो नहीं होती है, बट एक शर्त यहाँ पे ये कि टॉकिंग वाली मशीन होनी चाहिए, उसमें टॉकिंग सॉफ्टवेयर होना चाहिए, तभी आप उसको यूज़ कर पाएंगे और तभी आप उसमें से अपना विड्रॉल वगैरह कर पाएंगे, डिपॉजिट कर पाएंगे। बट मैं रेकमेंड यहाँ पे ये करूँगा आप सभी को कि आप टॉकिंग मशीन पे निर्भर ना रहें, क्योंकि वहाँ पे सेफ्टी पर्पज़ के लिए एक नॉर्मल इंसान हमारे साथ होना चाहिए, एक साइटेड पर्सन हमारे साथ होना चाहिए। Because वहाँ पे जब हम अपना पिन डालेंगे, एटीएम को स्वैप करेंगे, तो वहाँ पे आसपास के लोग हमें देख सकते हैं और हमारा पिन भी देख सकते हैं। तो बेटर यही रहेगा कि आप नॉर्मल की सहायता से फटाफट अपना पैसा जो है विड्रॉल करें और आप टॉकिंग मशीन के चक्कर में ना पड़ें, क्योंकि हालांकि वो यूज़फुल तो है, हमारे लिए ही बना है, बट मेरा जो पर्सनली एक्सपीरियंस है मैं अपना बता रहा हूँ। एक बार मैं टॉकिंग मशीन पे गया था तो मेरे को एक्सपीरियंस अच्छा नहीं मिला, वहाँ पे बहुत देर लगती है और पीछे लाइन लग जाती है लोगों की, लोग वेट करते हैं, है ना। तो इससे बढ़िया कि फटाफट साइटेड पर्सन के थ्रू आप उसको करवा लें, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं थर्ड क्वेश्चन हमें पूछने वाले हैं।
Demo channel 2 Demo pound Tarun Juneja.
CSR की मदद से किसी भी एप्लीकेशन में बैक।
यहाँ पे डेमो चैनल के नाम से नेम शो हो रहा है। तो ये पूछते हैं कि जो सी एस आर हम यूज़ करते हैं कमेंट्री स्क्रीन रीडर, उसका जो स्लाइडर बार होता है उसको हम वॉल्यूम थ्रू, वॉल्यूम जो कीज़ होती है उसके थ्रू कैसे हम उसको यूज़ कर सकते हैं। देखिए मैं समझ गया आपकी क्वेरी, आप ये कहना चाह रहे हैं ना, जैसे मान लीजिए कोई म्यूज़िक प्ले किया हमने या फिर हम कोई एडिटिंग कर रहे हैं, जहाँ पे भी सी कंट्रोल आ जाता है ना, सी कंट्रोल बार आ जाता है, उसको हम वॉल्यूम अप से कैसे डाइजेस्ट कर पाएंगे अप एंड डाउन, है ना। तो मैं आपको बता दूं, जैसे मान लीजिए कहीं म्यूज़िक प्लेयर में या कहीं भी आपको सी कंट्रोल आ रहा है, आप स्वाइप करते करते जब वो सी कंट्रोल ज़ीरो परसेंट या जितने पे भी होगा वो बोलेगा ना, तो बस वहीं पे ही आपको वॉल्यूम अप दबाना शुरू कर देना है, वॉल्यूम डाउन दबाना शुरू कर देना है, तो वो सी कंट्रोल आपका अप एंड डाउन हो जाएगा। दूसरा तरीका ये है कि आप डबल टैप लॉन्ग प्रेस करके भी उसको आगे पीछे कर सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको आपकी क्वेरी का जवाब मिल गया होगा। अब फोर्थ क्वेश्चन देख लेते हैं हमारे सामने। यहाँ पे
Sanjay Urian 3 Demo IRCTC user in pass back.
यहाँ पे संजय जी पूछते हैं कि IRCTC का आईडी यानी जो यूज़र नेम है और जो पासवर्ड है उसको आप रिकवर करना चाहते हैं, आप भूल गए हैं, है ना। तो आपको सिंपली यहाँ पे क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। आपको IRCTC application जो है ऑफिशियली उसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद जब आपको लॉगिन का टैब मिलता है, लॉगिन के नीचे आपको मिलेगा रजिस्टर, उस पर आप क्लिक करेंगे तो वहाँ पे यूज़र नेम, पासवर्ड और वो सब आएगा। उसके जस्ट रजिस्टर के जस्ट बगल में ही आपको वहाँ पे मिल जाएगा फॉरगेट यूज़र नेम और फॉरगेट पासवर्ड। तो फॉरगेट यूज़र नेम पे जब आप क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आपसे वो आपका डेट ऑफ बर्थ और आपका ईमेल आईडी, ये दो चीज़ें पूछेगा, ठीक है। हो सकता है नाम भी पूछ ले, तो वो डाल के, लेकिन आपको कैप्चर का सामना यहाँ पे करना पड़ेगा, बिना कैप्चर के आप नहीं कर पाएंगे। आप इसकी वेबसाइट से भी इसको कर सकते हैं और उसके अलावा आप इसको IRCTC official app से भी कर सकते हैं, ठीक है। बट एक एप्लीकेशन और है जिसका नाम है एक्सिनो, एक्सिगो, सॉरी हाँ, एक्सिगो एप्लीकेशन है, उसके थ्रू IRCTC का नया अकाउंट तो क्रिएट हो जाता है, बट आप उसमें फॉरगेट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप कहेंगे तो उसमें एक सेपरेट वीडियो अलग से मैं बना दूंगा आपके लिए, ठीक है। अब फिफ्थ क्वेश्चन, यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन हमारे पास आता है।
अपना मध्य प्रदेश।
2 Depot pound.
एक Tarun Juneja सर जी नमस्ते, मैं विनोद पाटीदार जिला नीमच मध्य प्रदेश से। मेरा प्रश्न यह है कि व्हाट्सएप में किसी ने दो वीडियो स्टेटस लगाए। बैक।
यहाँ पे विनोद पाटीदार जी पूछते हैं, जो कि मध्य प्रदेश से हैं, ये पूछते हैं कि व्हाट्सएप पे अगर किसी ने अपना दो स्टेटस लगा रखे हैं तो दोनों को हम एक साथ कैसे देख सकते हैं। देखिए सपोज that आप व्हाट्सएप पे गए, आपने पहला उसका स्टेटस प्ले कर दिया, यदि उसने दूसरा स्टेटस भी लगा रखा है तो वो ऑटोमेटिकली वहाँ पे प्ले हो जाएगा, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ऑटोमेटिकली अगर थोड़ा सा वेट करेंगे तो वो ऑटोमेटिकली वहाँ पे प्ले हो जाएगा, ठीक है। यदि आपके साथ ऐसा नहीं हो रहा है तो आप व्हाट्सएप को एक बार अपडेट कर लीजिए और उसको रिफ्रेश कर लीजिए, आपका बिल्कुल ये अच्छे से काम करेगा, ठीक है। और एक कमेंट और है, उन्होंने लिखा है गुड, तो थैंक यू सो मच। और अब हम यहाँ पे पांचों क्वेरीज का जो है मैं रिप्लाई दे चुका हूँ, ठीक है। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आपका भी कोई सवाल है, आपका भी कोई क्वेश्चन है, तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट रख सकते हैं और आने वाले संडे को, ठीक है, आने वाले संडे को आपका जो है क्वेश्चन का आंसर दे दिया जाएगा। क्वेश्चन आप कोई भी पूछ सकते हैं, चाहे रेलवे कंसेशन से संबंधित हो, दिव्यांगजनों को सरकारी सुविधाएं कौन-कौन सी मिलती हैं, पेंशन से संबंधित हो, उसके अलावा आपका जैसे मान लीजिए UDID card में कोई करेक्शन, ऑनलाइन अपलोडिंग है ना, what ever it, जो भी आप क्वेश्चन पूछना चाहें पूछ सकते हैं, बट वो दृष्टिबाधित समाज से संबंधित होना चाहिए, तभी उस क्वेरीज को रिस्पॉन्ड किया जाएगा, ठीक है। मतलब टेक्निकली भी पूछ सकते हैं, दृष्टिबाधित लोगों के लिए ही होना चाहिए, मतलब है ना, कहने का मतलब, क्योंकि ऐसा तो हम बहुत सारे कमेंट ले लेंगे बट उसका रिप्लाई करते करते वीडियोस भी बड़े हो जाएंगे, तो हम काम तो दृष्टिबाधित लोगों के लिए ही कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। अदर पीडब्ल्यूडी भी पूछ सकते हैं, नो इशू। अच्छा, अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पे सजेशंस की। दोस्तों मैं आप सभी से एक सजेशन चाहता हूँ कि मैं वीडियो एक बजे अपलोड करता हूँ, चाहे वेडनेसडे हो चाहे संडे हो, दो दिन हमने रखा हुआ है, मैं आपको बता दूँ, बुधवार और इतवार दोनों ही दिन को मैं एक बजे वीडियो अपलोड करता हूँ, आपकी क्वेरीज का आंसर देता हूँ और उस वीडियो में जो कमेंट आते हैं अगले संडे को या अगले वेडनेसडे को उसी क्वेरीज को रिस्पॉन्ड करके फिर से उसको आंसर देता हूँ, ठीक है। तो अभी मैं क्या कर रहा हूँ, इसे एक बजे कर रहा हूँ, तो आप मुझे बताएं क्या एक बजे की टाइमिंग सही है, क्या इस टाइमिंग को आगे बढ़ाया जा सकता है या पीछे किया जा सकता है?
आप अपने कमेंट बॉक्स में सजेशन दे सकते हैं, उस कमेंट को मैं ज़रूर रीड करूंगा और आपको रिप्लाई भी करूंगा, ठीक है। और दूसरा दोस्तों सजेशन मेरा आप सभी से ये है कि जो मैं ये सीरीज़ चला रहा हूँ, क्या आप इससे संतुष्ट हैं? क्या आप चाहते हैं कि मैं इसको कंटिन्यू करूँ या इसे रोका जाए यहाँ पे? मुझे आप सजेशन दे सकते हैं, ठीक है। और थर्ड दोस्तों, इस वीडियो को आप शेयर नहीं कर रहे हैं, शेयर कर दीजिए दोस्तों। हालांकि शेयर कर रहे हैं बहुत कम कर रहे हैं, सेवन हंड्रेड व्यूज़ आ रहे हैं, इसको वन के कराइए, ठीक है। एक हज़ार से व्यूज़ ऊपर आने चाहिए। और दोस्तों कमेंट बहुत कम करते हैं आप लोग, कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए ताकि मैं क्वेरीज को ज़्यादा से ज़्यादा रिप्लाई भी कर सकूँ। और वीडियो को दोस्तों अभी तक भी लाइक नहीं किया तो फटाफट से लाइक कर दो यार, आपका एक लाइक मुझे बहुत मोटिवेट करता है, फटाफट से लाइक का बटन दबा दो यार, है ना। तो चलिए दोस्तों, अब मैं मिलता हूँ आपको संडे कमेंट बॉक्स वाली वीडियो में, जिसमें मैं क्वेरीज और आ, के आंसर्स दूंगा यहाँ पे, ठीक है। तो मैं मिलता हूँ संडे को। आप इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके सभी दृष्टिबाधित दिव्यांगजनों तक शेयर कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों, अगर आप चैनल में पहली बार आए हैं तो फिर से बोल रहा हूँ, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पास में दिए गए नोटिफिकेशन बेल आइकन को डबल टैप करके ऑल पे सेट कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ किसी next Q and A video के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, आबाद रहिए। जय हिंद, जय भारत।